नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल gk by sunil sir में। दोस्तों, वादे के अनुरूप आज आप सभी के लिए फिर से एक नई क्लास, एक नया वीडियो और वो मैं लेकर उपस्थित हुआ हूँ राजस्थान में मीठे पानी की झीलों में। और आज हमारी पहली जो झील है वह है जयसमन्द झील के बारे में है। जयसमन्द झील जो राजस्थान के उदयपुर में स्थित है और इससे संबंधित बहुत ही शानदार शानदार पॉइंट जो बहुत कम आपको पढ़ने को मिले हैं, उसी प्रकार के कुछ पॉइंट्स यहाँ पर मैं लेकर उपस्थित हुआ हूं। आप सभी दोस्तों को नमस्ते, आप सभी को राम राम। दोस्तों, अगर आप में से कोई ऐसा विद्यार्थी जो हमारी क्लास में आज पहली बार आ रहे हैं तो प्लीज आप सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि जब भी क्लास आए, वीडियो डाला जाए, आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। यह है जयसमन्द झील का विहंगम दृश्य, एक बहुत शानदार दृश्य यहाँ पर दिखाया गया है किस झील के बारे में, जयसमन्द झील के बारे में। उसके बाद में जयसमन्द झील जिसके संबंध में अक्सर आपको पढ़ने को मिलता है कि उसमें कुछ टापू बने हुए हैं, सात टापू स्थित हैं, बड़े टापू का नाम, छोटे टापू का नाम क्या है, तो वो सभी बातें हम करेंगे। लेकिन यहाँ पर इस पिक्चर में जो आपको दिख रहे हैं वो सभी यहाँ पर टापू दिखाई दे रही हैं, बड़े छोटे टापू इस झील के मध्य में बने हुए हैं। ये किसने बनवाई, कब बनवाई गई थी, यह एक शानदार पॉइंट आपको आगे और भी देखने को मिलेगी। लास्ट तक आप देखते जाएं, ज्यादा बड़ा वीडियो नहीं होगा, आठ से दस मिनट का वीडियो भी नहीं बनेगा, लेकिन क्लास बहुत शानदार होगी और जानकारियां बहुत शानदार मिलेंगी दोस्तों आपको। और इसी प्रकार की जानकारी आपको प्राप्त करनी है तो आप हमें सब्सक्राइब जरूर कर लें। नेक्स्ट, ये बने हैं यहाँ पर उसके साइड में झील में प्रवेश करने के लिए सीढ़ियां, उन पे बनी छतरियां और झील में बने महलों के बारे में भी जानकारी यहाँ पर आपको मिलने वाली है। तो एक ये भी एक बहुत शानदार दृश्य आपको यहाँ पर इस जयसमन्द झील के बारे में। और अब देखते हैं आगे इस झील के बारे में बहुत ही विस्तार से चर्चा करते हैं। जयसमन्द झील जो राजस्थान के उदयपुर में स्थित है। पहला क्वेश्चन कि इसका निर्माण किसने करवाया, तो उसका निर्माण सोलह सौ सत्तासी से सोलह सौ इक्यानवे ईस्वी के बीच उदयपुर के महाराणा जयसिंह के द्वारा इसका निर्माण करवाया गया। दो क्वेश्चन, कब करवाया गया, तो यहाँ पर सोलह सौ सत्तासी से सोलह सौ इक्यानवे, और किसके द्वारा करवाया गया, तो महाराणा जयसिंह के द्वारा करवाया गया। कुछ और महत्वपूर्ण बातें, इस झील के उपनाम अथवा अन्य नाम क्या क्या है, तो दोस्तों इस झील को एक ढेबर झील भी कहा जाता है, क्योंकि माना जाता है कि इसके पीछे एक ढेबर नाम का दर्रा है, इस वजह से इसका नाम ढेबर झील पड़ा। जलचरों की बस्ती, ये एक नया पॉइंट है आपके लिए कि निम्न में से किस झील को जलचरों की बस्ती कहा जाता है, तो वह कौन सी है, जयसमन्द झील। उसके बाद में आगे कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं कि जो है जयसमंद झील है, उसमें कौन कौन सी नदियों का पानी आता है? तो इसमें गोमती नदी का पानी, ये तो मुख्य है और आप बार बार पढ़ भी चुके हैं, आपको पता है इस बात का। गोमती नदी का पानी, झाबरी नदी का और वागर नदी का पानी इस झील में आता है। लेकिन बुक्स में आपको यही देखने को मिलेगा गोमती नदी। हालाँकि झाबरी और वागर का जल भी इसी में आता है। गोमती नदी है, वो है सोम नदी की सहायक नदी है। सोम माही नदी की सहायक नदी है। इस झील का कुल क्षेत्रफल 55 वर्ग किलोमीटर है। ये भी आप इसको, इसके संबंध में याद ज़रूर रखें। झील की कुछ खास विशेषताएँ क्या क्या है? यह राजस्थान की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, बहुत शानदार। ये राज्य की सबसे बड़ी कृत्रिम झील तथा भारत की दूसरी बड़ी कृत्रिम मीठे पानी की झील है। कृत्रिम मीठे पानी की झील है, दूसरी बड़ी, पहली बड़ी कृत्रिम मीठे पानी की झील है, उसका नाम गोविंद सागर झील है। वह गोविंद सागर झील है और ये जो है वो भारत की दूसरी कृत्रिम मीठे पानी की झील। कुछ और खास विशेषताएँ, इस झील में सात बड़े टापू बने हुए हैं। अभी अभी हम पीछे बात कर भी चुके हैं, आपको याद होगा, आपने देखा होगा, मैंने बताया था कि कुछ टापू है। तो इस झील में कुछ कुल सात टापू बने हुए हैं। टापू का मतलब देखिए यहाँ पर ये आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, बड़ी मुश्किल से मुझे पिक्चर देखने को ढूँढने पर मिली। ये जिसके चारों ओर पानी है और बीच में एक छोटा सा द्वीप जैसी आकृति बनी है, वो टापू। ऐसे सात छोटे बड़े टापू इस झील के मध्य में बने हुए हैं। तो उन टापुओं से संबंधित कैसे क्वेश्चन एग्ज़ाम में आते हैं? एक बार क्वेश्चन आया था कि इन टापुओं पर निम्न में से कौन निवास करता है? तो इन टापुओं पर भील और मीणा जनजाति निवास करती है। सातों टापू हैं, उनमें से कुछ टापू बड़े हैं, कुछ छोटे हैं। तो आकार में जो सबसे बड़ा टापू है उसका नाम है बाबा का भांगड़ा। कई बार ये क्वेश्चन पूछा भी जा चुका है कि जयसमंद झील में स्थित सबसे बड़े टापू का नाम क्या है? तो सबसे बड़े टापू का नाम है बाबा का भांगड़ा। और सबसे छोटे टापू का नाम है प्यारी अर्थात प्यारी। बहुत शानदार बात, प्यारी अर्थात प्यारी जो है वो सबसे छोटे टापू का नाम है। और छोटा बच्चा होता है वो तो वैसे भी प्यारा होता है, तो उस उससे भी आप याद कर लें, छोटा है तो प्यारी अर्थात प्यारा है। इस पर एक और भी महत्वपूर्ण टापू बना है जिसका नाम है बाबा का मगरा नामक टापू। बाबा का मगरा नामक जो टापू है उस पर वर्तमान में होटल आइसलैंड रिसोर्ट स्थित है। कितनी शानदार बात। क्वेश्चन एग्जाम में ये आता है कि जयसमंद झील के निम्न में से कौन से टापू पर वर्तमान में होटल आइसलैंड रिसोर्ट स्थित है? तो वह बाबा का मगरा नामक एक टापू है और उस पर यह स्थित है। उसके बाद और कुछ महत्वपूर्ण बातें, झील के किनारे उदयपुर के महल हवा महल स्थित है और इसी झील के किनारे रूठी रानी का महल भी है। बहुत महत्वपूर्ण, राजस्थान पुलिस में ऐसे ही क्वेश्चन आती हैं। एक बार आ गया था नटनी का चबूतरा, हम आ, आगे बात करेंगे, एक झील आएगी इस पर नटनी का चबूतरा पूछा गया था राजस्थान पुलिस में। रूठी रानी का महल पूछ सकती है कि कौन सी झील के किनारे स्थित है, तो वह दोस्तों जयसमंद झील के किनारे स्थित है रूठी रानी का महल। और एक और महत्वपूर्ण बात है इस झील के बारे में, इस झील से सिंचाई के लिए सन 1950 में दो नहरें निकाली गई थी। कब निकाली गई, क्वेश्चन आ सकता है 1950 में। किस झील से? जयसमंद झील से। कितनी नहरें? दो नहरें। इनमें से वह झील जिसमें पेयजल के साथ साथ सिंचाई भी होती है तो वह जयसमंद झील। और कौन सी दो नहरें निकाली गई, तो वो नहरें हैं श्यामपुरा नहर और दूसरी कौन सी है? भाट नहर। श्यामपुरा और भाट नहर निम्न में से कौन सी झील से निकाली गई, तो कौन सी झील से निकाली गई? जयसमंद झील से। कब निकाली गई? 1950 में। तो ये कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट और कुछ महत्वपूर्ण बातें थी दोस्तों जयसमंद झील के बारे में। ये आपको कैसे लगी मुझे आप कमेंट बॉक्स में रिप्लाई जरूर करेंगे। साथ ही दोस्तों आप अगर हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, हमारी क्लास में आज पहली बार आ रहे हैं, तो प्लीज आप सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, ताकि जब भी क्लास आई वीडियो डाला जाए आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। आज के लिए सिर्फ इतना ही। ऐसे कुछ अद्भुत वीडियो लेकर मैं और भी आता रहूंगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।